आज से हम क्लास टेंथ की साइंस का जो चैप्टर थर्टीन है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, उसकी शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले आप विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव क्या होता है उसे जानिए, लेकिन उससे पहले आप समझिए कि चुंबक क्या है। तो देखिए, चुंबक इस तरह का एक पदार्थ होता है जो लोहे की बनी हुई वस्तुओं को, कोबाल्ट की बनी हुई वस्तुओं को, निकिल की बनी हुई वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। देखिए किस तरह से, जैसे हम यहाँ पर पास कर रहे हैं तो यहाँ अपने आप इसके नज़दीक आ रहा है। ठीक है भैया, तो यही क्या कहलाएगी आपकी चुंबक। अब चुंबकीय प्रभाव का मतलब होगा कि चुंबक की भांति व्यवहार करेगा। कौन करेगा? विद्युत धारा। तो कोई भी यदि हम चालक तार में से धारा गुजारेंगे, ध्यान से समझिएगा, एक ही बार में समझ में आने वाला है। कोई भी चालक तार से हम विद्युत धारा गुजारेंगे तो वहाँ तार चुंबक की तरह व्यवहार करेगा, यानी पदार्थों को अपनी ओर आकर्षित करेगा। इसी को हम कहते हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो किसी भी चालक तार से विद्युत धारा गुजरती है तो वहाँ तार चुंबक की तरह कार्य करता है, इसे ही विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। तो बढ़िया से आप नोट्स अच्छे से तैयार करिएगा। आशा करता हूँ विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। मैं छोटे-छोटे भाग में इस अध्याय को समाप्त करूँगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नए महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ।